Welcome students, so जो हमारा chapter है Cell Biology और Bio Technology उसका आज हम Part 6 स्तार्ट करेंगा और समझेंगे कि Part 6 में क्या है So, let's start the session Commercial Application of BIO Technology हम ने स्तार्ट किया था देखा था crop BIO Technology, crops में किस तरह से उसकर सकते है Animal husbandry में किस तरह से उसकर सकते है Human Health में किस तरह से उसकर सकते है वक्सिन बनाने में, treatment, interference, gene therapy, cloning, cloning के दो टाइप देखे थे strengths, reproductive cloning और therapeutic cloning, इसके बाद हमने industrial products में देखा था किस तरह से diet technology का यूज है, और environment and diet technology में किस तरह से यूज हो रहा था, हमारा diet technology, अब हम देखेंगे food, food में भी diet technology का क्या role है? आपको इतना जो रोल्स हैं बायो टेक्नलोजी के अप्लिकेशन्स है वो समझाओ और हम देखने कि फूड में क्या रोल है फूड में क्या अप्लिकेशन है हमारे बायो टेक्नलोजी का तो देखते हैं फूड आइटम लाइक ब्रेट, चीज, वाइन, बीयर, योगर्ट, वीनेगर are produced with the help of micro-organism तो कुछ food materials जैसे कि ब्रेट हो गए, चीज, वाइन, बीयर, योगर्ट और वीनेगर इस टाइप के जो फूड हैं कैसे बनाए जाते हैं, micro-organisms का use करके और यह बहुत पहले से हम प्रेक्टिस करते हैं, बहुत पहले से हम इन micro-organisms का use करते हैं इन सब food materials को बनाने के लिए कौन-कौन से हैं, ब्रेट, चीज, वाइन, बीयर, योगर्ट और वीनेगर स्ट्वेंट्स अब हम एक और application देखने वाले instruments, बायो टेक्नलोजी का वो है DNA Fingerprinting क्या है instruments? DNA Fingerprinting आप सबको जैसे मालूम है कि सबके जो Fingerprints होते हैं, क्या होते हैं? सबके जो Fingerprints होते हैं, वो अलग-अलग होते हैं उसी तरह से जो आपका DNA sequence होता है, क्या होता है instruments? आपका जो DNA का sequence होता है, वो क्या होता है? वो भी अलग होता है आप DNA sequence मतलब आपको समझना है क्या होता है अगर आप ये cell है ये cell का nucleus है cell के nucleus में आपका रहेगा DNA तो अगर हम DNA को zoom करते हैं तो उसमें हमें ऐसे-ऐसे sequence दिखेंगे ऐसे-ऐसे sequence दिखते हैं तो ये सब sequence क्या रहते है ATGC ये सब molecules है ATGC आप highest class में जाएंगे तो वहाँ पर आप पढ़ेंगे कि ATGC से sequence होते है ATGC ऐसे sequence होते हैं तो ये sequence में क्या होता है कभी-कभी sequence किसी का होगा AGTC ऐसे-ऐसे sequence क्या होंगे सब sequence क्या होंगे अलग होंगे सब में sequence क्या होंगे सब animals के sequence होंगे सब humans के sequence होंगे हर humans का अलग-अलग sequence होगा इससे ही हम क्या बोलते है DNA fingerprint जिस तरह से हमारे fingers के ये जो इसा है ना fingerprints वो अलग होते है ना उसी तरह से हर इंसान के हर animals के हर organisms के क्या होता है DNA sequence अलग होता है unique होता है DNA sequence of each person is unique as that of fingerprint तो यहाँ पे वही बोला सब्स जैसे कि हमारे fingerprints अलग होते है वैसे ही हमारे DNA के sequences भी अलग होते है due to this identity of any person can be established with the help of its available DNA तो इस तरह से हम क्या कर सकता है किसी भी person को हम पहचान सकते है DNA चेक करके हम क्या कर सकते है किसी भी person को पहचान सकते है कि ये person है this is called as DNA fingerprinting जैसे हम fingerprint से पहचान लेते है कि ये वो person जैसे कि आधार काड हमने बनाया है उसमें fingerprint लगता है तो अगर हम कहीं भी अपना fingerprint लगाते है तो हमारा पूरा information निकल के आजाता है आधार का जो भी information निकल के आ सकते है उसी तरह DNA fingerprinting भी होता है मतलब DNA sequence को भी हम क्या करते है as a information store करके रखते है क्या करके रखते है और अगर जो criminals रहते हैं उनका DNA sequence क्या होता है store करके रखते हैं हम computer में और फिर बाद में अगर वो criminal जो है वो जैसे कि अपना जो face है वो change करके crime करता है तो भी वो DNA तो नहीं change कर पाएगा तो हम DNA fingerprinting से क्या करेंगे उसकी identity निकाल लेंगे उसका information हम निकाल लेंगे अगर हमें crime place पे उसका कुछ part मिलता है कोई बाल मिलता है या कोई organ मिलता है तो उसके वज़े से या उसका blood भी मिलता है तो भी हमें पता चल जाएगा कि यह वो criminal है जो क्या कर रहा था अपना face change करके crime कर गया तो इसे ही बतने इट इस mainly useful in forensic science तो यहाँ पर बोल दी कहां यूज होता है यह forensic science में यूज होता है identity of criminal can be established with the help of any part of its body found at the site of crime तो मैंने आपको पहली बोला है कि criminals का पहचान हम कर सकते हैं अगर crime place पे हमें उनका कोई भी part मिलता है कोई भी hair का hair भी अगर मिल गया हमें blood का कोई drop भी मिल गया तो भी हम पहचान लेंगे क्या करके DNA finger printing करके similarly identity of father of any child can be established और हम father के DNA और child का DNA match करके हम क्या कर सकते हैं पता सकते हैं कि इस child का father यही है students this research is performed in center for DNA finger printing and diagnostic हैदराबाद तो यह कहां पे होता है students यह जहां पे DNA finger printing का center है हो कहा है है हैदराबाद में students so वहां पे यह research होता है students DNA finger printing का so यह सब किसके help से हो रहा है यह सब बायो टेक्नोलोजी के help से हो रहा है students क्या हो रहा है बायो टेक्नोलोजी का application है यह सब चो DNA finger printing food बायो टेक्नोलोजी इतना भी आपने पढ़ा है उससब बायो टेक्नोलोजी का क्या है बायो टेक्नोलोजी का यह application है अगर आप बायो टेक्नलोजी इन केस अगर आप फ्यूचर में बायो टेक्नलोजी फिल्ड में जाते तो आपको इतने सारे चीज़ें पढ़ने मिलेंगे और भी बहुत सारी चीज़ें तब तक इन्वेंट हो चुकी होंगे आपको वो सारी चीज़े study करने मिलेंगे और बहुत ज्यादा importance आपको समझ में आएगा बायो technology का यहाँ पर एक छोटा सा box दिया है स्ट्रेंट्स cleaning of oil spillage in ocean तो आपने बहुत बहुत बार सुना होगा कि जो बड़ी-बड़ी ship से कारगो हैं जो बड़ी-बड़ी वो क्या हो गई है वो पलट गई है और जो पूरा oil है स्ट्रेंट्स वो क्या होगा है पूरे sea में फैल गया है स्ट्रेंट्स तो oil का density water से कम होता है तो क्या होता oil flow करता है water के उपर जिसके वाज़िस क्या होता sunlight अंदर तक नहीं जा पाती है और नहीं जो water vapors है वो बाहर आपाते हैं स्ट्रेंट्स तो इससे क्या होता है इससे जो अंदर aquatic animals है उनको harm होने लगता है क्या होता है और जो oil से अलग से harm हो रहा है वो तो हो नहीं वाला और अगर हमने उस oil को ऐसी छोड़े है तो कम से कम 10 से 20 साल लगते हैं स्ट्रेंट्स उस oil को हटने के लिए पूरे पानी में से पूरे पानी में क्या होने से उस उस oil को हटने के लिए 10 से 20 साल लग जाएंगे students so देखते हैं कि कैसे clean किया जाता है उस oil को ocean से कैसे clean किया जाता है वो देखते है if oil spillage occurs it adversely affect the marine life now cleaning the ocean without any harm to environment in cheaper way has become possible with the help of oil digesting and past multiplying bacteria so आपने सुना ही होगा कि oil spill हो जाता है और समुंदरू अगेरा में, सीव अगेरा में so हमें उसे साफ करना है अब हम साफ किसे और हमें साफ भी ऐसा करना है कि हम किसी aquatic animal को कुछ हाम ना पहुचा है ना हम environment को कोई हाम पहुचा है तो हमें साफ भी ये ध्यान देके करना है कि environment को कुछ हाम नहीं होना चीए या हो, जो fast क्या हो, multiply हो तो यह सब characteristic से हम क्या करेंगे, वो bio technology के help से उन bacteria में generate करेंगे, उन bacteria में क्या करेंगे, produce करेंगे, तो हम ऐसे bacteria घुज करेंगे, जो oil digest कर जाए, और fast multiply भी हो, इससे क्या ओगा, इससे हमारे जो environment है, उसको भी हाम नहीं होंगा, और aquatic animals को भी हाम नहीं होने वाला so इस तरह से हम oil spillage को साफ करते हैं oil spillage को clean करते हैं हमारे sea वागे गयरा से आगे देखते हैं क्या है India born American citizen and doctors Anand Mohan Chakravarti had for the first time suggested the use of such microbes तो American citizen था American का बंदा अचा जो इंडिया में पैदा हुआ था और scientist Dr. Anand Mohan Chakravarti थे जिन्होंने पहली बार बताया था कि microbes का use हम oil spill करने के लिए कर सकते हैं naturally the credit of this discovery goes to him तो इसका जो discovery हुआ है वो Anand Mohan Chakravarti जी ने किया है कि उन्होंने बताया कि हम microbes का use कर सकते हैं oil साब करने के लिए जो हमारा oil spill हुआ है seeds में हम उससे साब कर सकते हैं क्या करके microbes का use करके strengths तो यह सब क्या है एक टाइप से बायो टेकनलोजी का सब application strengths इस तरह से हम बायो टेकनलोजी को यूज़ कर सकते हैं बहुत सारे जगा पे strengths अब हम देखते हैं कुछ important stages in agriculture development क्या है important stages in agriculture development तो आपको जैसे की पता है कि इंडिया जो है वो agricultural land है क्या है agricultural land है यहाँ पे जो primary source of food है वो agriculture सा ही आता है हमें कैसे आता है agriculture से आता है तो agriculture develop कैसे हुआ है इंडिया में उसका अलग-अलग stages and students मतलग agriculture field में जो भी development हुए है वो कौन-कौन से stages हुए है ऐसे कौन-कौन से stages कौन-कौन से important stages है जिनके वज़े से हमारा agriculture develop होते ही गया students so वो सब हम देखेंगे students so उसमें से देखो students green revolution है एक क्या students green revolution so green revolution आपने सुना ही होगा आज हम पढ़ लेते हैं कि green revolution होता क्या है और green revolution के वज़े से कैसे हमारे agriculture में development हुआ है students वो हम देखते हैं problems of population explosion were started to appear at the beginning of 20th century almost all the country especially underdeveloped and developing country had been badly affected by the effect of poor quality and quantity of the food students so जैसे कि आपको मालूम है students जो इंडिया है वो second rank पे है population में पूरे world में और 20th century में यह population बढ़ते ही जा रहा था इंडिया में ही नहीं बलकि पूरे world में population बढ़ते ही जा रही थी और इससे problem किसको हो रही थी जो अंडर developed और developing country जैसे कि आपको मालूम है इंडिया क्या है developing country है students so ऐसे देशों में क्या हो रहा था students ऐसे देशों में जो food का quality और quantity वो कम था students क्या था food का quantity भी कम था quality भी कम था तो क्या कर रहे थे population फीड नहीं हो पारी थी, क्या हो रही थी students, population को फीड नहीं कर पा रहा था हो country, क्योंकि उसका population बढ़ते ही जा रहा था, Various methods applied for harvesting maximum yield from minimum land are collectively called as green revolutions, तो आपको समझना है क्या है, हमने बहुत सारे ऐसे methods का use करना start कर दिया, तो हम उसे क्या बोलते हैं, green revolution बोलते हैं, क्या बोलते हैं strengths, green revolution, उसे हमने नाम क्या दिया है, green revolution, तो आपको एक बार फिर से मैं पढ़ के बता देता हूँ, Various methods applied for harvesting maximum yield from minimum land are collectively called as green revolution strengths, Improvised dwarf varieties of wheat and rice, proper use of fertilizers and pesticides and water management has led to increased production of food grains and thereby large population had been saved from hunger, So, क्या दिया है strengths, dwarf variety क्या होता है, पहले जो wheat और rice के plants होते थे ना strengths, वो कापी बड़े बड़े और लंबे लंबे होते थे, तो उसे हमने क्या कर दिया, dwarf variety, short कर दिया है, क्या करके, bio technology का use करके strengths, तो उसे हमने क्या किया है, short कर दिया है, जो wheat और rice के plants, और हम study करकर के क्या की है, हमें पता चला है कि हमें कितना proportion में fertilizer यूज़ करना है, किस तरह से हमें water देना है crops को इसके वज़े से इसके study के वज़े से हमें क्या हुआ है हमें बहुत फाइदा हुआ है और हमारा जो food grains का production है वो बढ़ गया है क्या हुआ है वो बढ़ गया है तो इसके वज़े से क्या food production बढ़ गया है हमारा तो क्या हुआ है इसके वज़े से बच गया है तो इस तरह से Green Revolutions आया था students Dr. Norman Barlog from USA and Dr. Ms. Swaminathan from India had valuable contribution in Green Revolution तो Green Revolution सबसे बड़ा contribution था जो कि Norman Barlog जो USA से है और Dr. Ms. Swaminathan जो इंडिया से तो proud वाली बात यह है कि इसमें Indian बंदा भी शामिल था Indian scientist भी शामिल था Green Revolutions में contribution देने के लिए तो यह दोनों का बहुत बड़ा रोल था Green Revolution को आगे तक ले जाने के लिए और हमारे agriculture को improve करने के लिए चाकि हमें जादा production मिल सके grain का food grains का तो इसमें क्या हुगा था श्रें में बता था Green Revolution में हमने बहुत सारे नए टाइप्स के hybrid seeds का यूज किया था स्ट्रेंड्स बहुत सारे अलग अलग जैसे की irrigation facilities का यूज किया था fertilizer दूसरे यूज किये थे, pesticide दूसरे यूज किये थे, अच्छे varieties के wheat और rice यूज किये थे जिसके वाज़ा था स्ट्रेंड्स? food production increase होते गया, food production increase होते गया तो हमने population को feed किया और population भुकमरी से बच गई स्ट्रेंड्स इस तरह से Green Revolution था वह चला स्ट्रेंड्स और agriculture में एक नया हमें successful मिल चुका था स्ट्रेंड्स और agriculture हमारे इंडिया में और भी बढ़ता चला गया, वर्ल्ड में और भी बढ़ता चला गया और बड़े अच्छे तरीके से बहुत अच्छे quality से और quantity से से स्ट्रेंड्स सो आगे देखते हैं क्या है Various research institute and laboratories are engaged in development of new varieties of various crops through research Example Indian Agriculture Research Institute, New Delhi, National Citrus Research Institute, Nagpur and Allied branches Indian Institute of Science, National Pomegranate Research Institute, Solapur तो students, बहुत सारे research institute और laboratories जो क्या करती थी नए नए types के बहुत सारे क्या करती है, crops बनाती थी, seeds बनाती थी, जो क्या करती थी हम use करते थी हमारे agriculture के लिए तो कौन-कौन laboratories और institute है, वो देख लेते हैं Indian Agriculture Research Institute, कहाँ पर यह? New Delhi में है National Citrus Research Institute, कहाँ पर? Nagpur में और इसके branches भी है, क्या है? Allied branches भी है, इसके अलग-अलग जगा पर Indian Institute of Science, National Pomegranate Research Institute, यह कहाँ पर? यह सोलापूर में है तो यह सब कुछ laboratories और institute है, इंडिया में जो की नए नए varieties of crops बना सकती ही, hybrid seeds बना सकती ही और जो की अच्छे quality और quantity में हमें food grains देखें, food देखें, crops देखें तो यह सब कुछ institute है, तो I hope आपको green revolution समझा होगा तो यह एक main stage था agriculture development में, main एक more था, जहाँ जो agriculture को एक बड़े level तक लेके गया आगे देखते हैं क्या, white revolution, अब देखते हैं white, अपने green revolution में देखा कि हमने crops को बढ़ाया है अब white revolution में देखेंगे कि हमने किस तरह से milk को बढ़ाया है, अब जैसे जैसे population बढ़ते जा रहा है वैसे वैसे हमें quality वाला food भी चाहिए, जिसके वैसे हमें पूरी तरह से हमारा जो protein need है, जो carbohydrate need है, फ्रैट need है, वो पूरा हो सके तो अब जो protein need था, उसे भी हमें बढ़ाना था, क्या करना था, जो protein का need था population को, उसे भी हमें बढ़ाना था, तो उसके लिए हमने क्या क्या, white revolution आया, तो देखते हैं कि white revolution में है क्या various parts of India were rich in milk and milk products, तो various parts, मतलब इंडिया में सभी parts में milk नहीं रहता था, बड़ कुछ-कुछ parts ऐसे होते हैं तो जहां पर बहुत सारे milk होता था और milk products होते हैं instance, however, those products were not sufficient to meet the needs of far-flung region, तो मैंने आपको पहले बोला, सब जगा तो milk नहीं मिल रहा था, बड़ जहां पर मिल रहा और पर वहां से हम दूसरी जगा वो milk नहीं ले जा सकते थे, यहां पर वही लिखा है क्या है students, however, those products were not sufficient to meet the needs of far-flung region, मतलब दूर दरास के जो area है, क्या है, दूर दरास के जो area है, far-flung मतलब दूर दरास के जो area है students, वहां पर वो milk नहीं पहुच पा रहा था, milk products नहीं पा रहें थे, Dr. Vargis Kieran proved through the cooperative movement and use of biotechnology that dairy cannot be allied but it will be a mainstream business, so Dr. Vargis Kieran, ये एक biologist assistant, Dr. Vargis Kieran, उन्होंने क्या क्या किया, cooperative movement, cooperative मतलब साथ में सबको लाया है, क्या किया है, एक type से सबको साथ में लाया है, और biotechnology का use करके उन्होंने क्या किया है, यहां पर देखो, एक sentence है, dairy cannot be allied but it will be a mainstream business, यहां पर क्या बोला है, हम dairy को साथ में तो नहीं ला सकते हैं, क्या कर सकते हैं, साथ में नहीं ला सकते हैं, वह नूं देरी बेच सकते हैं, डेरी को ऐसा बिजनेस हम यूज कर सकते हैं, स्टेंस, बायो टेकनलोजी का यूज करके, और कोपरेटी लुमेंट मतलब, कॉपरेट करना मतलब, उन्होंने सबको साथ में लाया, और क्या किया, dairy business start किया क्या किया dairy का business start किया he put the cooperative dairy moment to of Anand तो जो अमूल दूद आप सुनते हैं अमूल दूद अमूल बटर हो क्या है वो इन्हों नहीं start किया था Dr. Vargas Kunan क्या लामे he put the cooperative dairy moment of Anand Gujarat at all time highest status तो उन्होंने जो ये dairy moment था वो Gujarat से start किया था और ये हर दम highest status पे रहता था ये moment कभी बंद नहीं हुआ है आज भी चल रहा है आपने अमूल मिल्क सुनाओगा अमूल का जो फुल फॉर्म है अनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड तो ये अमूल दूद जो है अमूल मिल्क है अमूल बटर है कहां से स्टार्ट हुआ है ये डॉक्टर वर्गिस की रहें थे जिनोंने white revolution स्टार्ट किया था स्ट्रेंड सबको साथ मिलाया सो मैं बता दता हूं क्या होता है white revolution एक बार तो white revolution होता क्या स्ट्रेंड जो अमूल जो है अमूल जो कमपनी है आनन्द मिल्क यूनियन लिमिटेड वो कमपनी जो है डेरी की वो क्या करती है स्ट्रेंड वो सब जगा से मिल्क को जमा करती है क्या करती है सब जगा से वो मिल्क को जमा करती है स्ट्रेंड और वो कुछ मिल्क का बटर बनाएगी कुछ मिल्क का चीज बनाए, कुछ मिल्क का योगर्ट बनाती है और कुछ मिल्क को क्या करती है वो powder form में change करती है with the use of bio technology with the help of bio technology ताकि वो milk जो हो, वो खराब ना हो तो उसे powder form में कर दिया जाता है जब हमें milk की जरुवत होगी जब company milk produce करेगी तो वो powder form को क्या करती है वो powder form को milk में change कर देती है फिरसे और उसे इस तरह से जो protein का need था milk का जो need था, milk product के जो need थे वो पूरे हो रहे थे पूरे अंडिया में तो यही था white revolution मिल्क palace पूरे इंडिया में पहुचाना यह था वाइट revolution का मेश प्राइं करती है, जो इस तरह से वह तो business setup हो गया milk का dairy का business भी setup हो गया students while achieving the self-sufficiency dairy business various experiments were performed for quality control newer dairy products and their preservation तो जैसे जैसे यह successful होते गया जो आनंद milk union limited छाथ वाइट revolution था जैसे जैसे successful होते गया वैसे वैसे क्या होते गया नहीं नहीं experiments अब perform होने लगे किसलिए quality control मतलब quality भी check करने लगें अब दूद का dairy का जो भी है नहीं नहीं products भी कुछ-कुछ बनाते गाए जैसे कि घी हो गया यह सब भी नहीं नहीं products हम बनाते गए और नहीं नहीं तरीके भी ढूंडे गए दूद को बचाने के लिए milk को बचाने लिए और milk के products को बचाने के लिए तो इस तरह से जो white revolution था वो एक नया change लाया था सबी जगा milk पहुचाने के लिए सबी जगा जो दूद का नीड था जो milk का नीड था वो white revolution ने क्या किया पूरा किया है सब्सका जो पूरा जो पूरा जो contribution था वो dr. Vargas Curran ने दिया था अब हम देखते हैं blue revolution क्या होता है हमने देखा green revolution क्या होता है white revolution क्या होता है blue revolution क्या होता है हमने देखा green revolution में हमने crops को develop किया है white revolution में हमने milk का need पूरा किया है पूरे इंडिया में ग्रिन रेवलिशन में हमने crop का need पूरा किया है पूरे इंडिया में अब blue revolution क्या होता है वो देखना ज़रूरी है देखते हैं blue revolution क्या होता है तो आपको बता दें blue revolution जो है वो aquatic organism से related है तो जैसे जैसे population बढ़ रहा है हमारा जो fish है जो fish है वो भी एक food की तरह use होता है हमारे इंडिया में तो fish का भी production बढ़ना important है aquatic life का भी production बढ़ना important है तो उसके लिए blue revolution आया था क्या आया था blue revolution आया था तो देखते हैं क्या आया था तो देखते हैं क्या आया स्ट्रेंट्स प्रोडक्शन ओव वेरियस यूसफुल aquatic organisms with the help of water is called as blue revolution तो स्ट्रेंट्स का है बहुत सारे aquatic organisms का production करना जो बहुत यूसफुल होते हैं जैसे फिश हो गए प्रॉंज हो गए ऐसे बहुत सारे जो वाटर एनिमल्स एक्वेटिक एनिमल्स उनका production करना उसे हम क्या बलते हैं blue revolution बोलते हैं क्या बलते हैं blue revolution farm ponds and the fishes are very common in east asian countries तो हम कैसे पालते थे इन्हें उस उन organisms को कैसे हम produce करते हैं हम ponds तालाब का यूस करते थे students और फिश को उनमें रखते थे तो यह तालाब का यूस करना वह बहुत ही common है कहां पे east asian countries में बहुत common है कि हम तालाब में fishes को क्या करते हैं पालते हैं students however people are not only thinking of cultivating the fish and shrimp but other aquatic plants and animals too तो जो हमारी population है वो क्या कर रही students वो सिर्फ fish और जो shrims उन्ही cultivate नहीं कर रही वो दूसरे aquatic animals और plants को भी क्या कर रहे हैं cultivate कर रहे students government of India has worked to increase the production by encouraging the people for PC culture by launching the program Nil Kranti Mission 2016 50% to 100% subsidies are offered in the case so students जो government of India है उसने क्या किया है students उसने इसका production बढ़ाने के लिए क्या किया है उसने जो हमारे government है 2016 में Nil Kranti Mission क्या करता है students जो PC culture है PC culture मतलब होता है students fishery fish और aquatic animals को जो हम पालते हैं उसे हम बोलते हैं fishy culture PC culture बोलते हैं तो PC culture को encourage करने के लिए Nil Kranti Mission launch इसमें क्या होता था students जो हमारे fishermans होते थे हैं जो fish को पालते थे उन्हें subsidies भी मिलती थी उन्हें कुछ पैसे भी मिलते थे यह PC culture start करने के लिए Nil Kranti Mission के तहत उन्हें कुछ पैसे मिलते थे PC culture को start करने के लिए 50% to 100% subsidies मतलब या तो उन्हें पूरे पैसे दिये जाते थे हैं या 50% पैसे उन्हें दिये जाते थे इस Nil Kranti Mission को start करने के लिए स्टेंट्स यह Mission के तरद उन्हें PC culture start करने के लिए क्या मिलता था स्टेंट्स गौर्वर्मेंट पैसे देती थी स्टेंट्स तो इससे क्या हुआ स्टेंट्स इससे बहुत सारे लोगों ने PC culture को start किया और PC culture को start किया तो फिश और जो श्रिंट्स जितने भी अग्या जितने भी यूस्फुल है उनका प्रोडक्शन क्या हुआ बढ़ते चला गया तो यही है blue revolution श्रिंट्स क्या है यही है blue revolution marine and fresh water fisheries is possible on a large scale fresh water fish like rohu, cutla and other fishery products like shrimp and robsters are being cultured on a large scale तो marine और fresh water जो फिश होते थे थे वो बहुत ही ज़्यादा पैमाने में produce किये जाते थे fresh water fishes जैसे कि rohu हो गया, cutla हो गया और भी बहुत सारे fresh water fishes को क्या कर रहे थे हम produce कर रहे थे हम cultivate कर रहे थे और कुछ streams मतलब कुछ जिंगे हो गई, कुछ seep हो गई और lobsters हो गई, बड़े-बड़े lobsters होते हैं students वो हम क्या करने लगे, वो culture करने लगे क्योंकि यह सब क्या हो जो milk को बढ़ाया और blue revolution जो कि aquatic animals को बढ़ाया है, so यह सब कुछ revolution से जिन्नोंने इंडिया के agriculture field में पूरा एक नया level पे लेके गया है, जो कि green revolution, white revolution, blue revolution क्या है, एक नय लेवल पे लेके गया है, इंडिया के agriculture field को strengths, so अब हम देखते हैं, fertilizers, क्या strengths, fertilizers, two types of fertilizers are used in agriculture, one of those is organic manure and other are chemical fertilizers, तो fertilizers भी दो type के होते हैं, क्या होते हैं, दो type के होते हैं, एक तो organic manure होता है, organic manure मतलब होता है, जो भी आपका organic waste है, आपके cow dunks वगेरा है, या human waste है, जो भी आपके घर का waste है, disposable waste है, degradable waste है, उसे हम क्या बलते हैं, organic manure बोलते हैं, तो fertilizer मतलब होता है खाद, हम जिसे बोलते हैं खाद तो एक तो वो हो गया और दूसरा हो गया हमने chemical यह fertilizer बनाए है क्या कि हमने chemical से fertilizer बनाए है, तो ऐसे दो type के fertilizer होते हैं water holding capacity of soil improves with soil conservation due to use of manures, तो जब हम organic manures का use करते हैं तो जो soil का water holding capacity हो क्या होता है increase होता है strength, पर chemical fertilizer पर ऐसा कुछ नहीं होता है strength, so इसलिए बोला जाता है कि organic manures को ज़्यादा use करो और chemical fertilizer को कम use किया करो, तो यह इसलिए होता है, क्योंकि water holding capacity, जब हम chemical fertilizer बार-बार यूज़ करने लगते हैं, तो water holding capacity of soil क्या होती है, खतम होने लगती है, पर जब अप organic manure यूज़ करते हैं, तो holding capacity क्या होती है, बढ़ती है strength, upper layer of soil essential in agriculture is formed due to humus formation, तो humus formation क्या होता strength, जैसे कि हमने organic जो manure है, organic जो खाद है, उसे हमने अपने खेत में डाल दिया, क्या किया, उसे हमने अपने खेतों में डाल दिया, तो अब वो क्या होगा, अब वो धीरे-धीरे dispose होना start, degrade होना start होगा, तो उसी degrade में क्या होता है strength, humus form होता है, humus form मतलब होता है strength, थोड़ा सा वो गरम होता है अगर आप थोड़े दिन के बाद उसे टच करोगे ना उसमें थोड़े से आपको heat feel होगा तो उससे ही हम क्या बोलते हैं यूमस बोलते हैं क्या बोलते हैं स्टोइंट्स उसे हम यूमस बोलते हैं various essential elements like nitrogen, phosphorus and potassium can be available to crops due to earthworm and fungi तो जैसे कि nitrogen हो गया, phosphorus हो गया और potassium हो गया यह सब क्रोप्स को मिलते रहता है earthworm और fungi के वचे तो जहां पर humus form होता है वहां पर earthworm और fungi होने लगते हैं earthworm वहां पर जमा होने लगते हैं fungi वहां पर develop करने लगते हैं जहां पर humus form तो इनके वाज़े से क्या होता है nitrogen, phosphorus और potassium होता है वह crops को मिलने लगता है in soil less farming that is hydroponic liquid chemical fertilizers are used, soil less farming में अभी chemical fertilizers कहां यूज़ करेंगे soil less farming हो जहां पर थोड़ी थोड़ी rate होती जहां पर soil कम होती है strengths वहां पर हम यूज़ करेंगे chemical fertilizers को hydroponics को यूज़ करेंगे hydroponics chemical fertilizer liquid chemical fertilizer को हम वहां पर use कर सकते हैं however there are more harmful effects of liberal use of chemical fertilizer it includes decrease in fertility of soils तो बहुत जादा harmful effect है strengths chemical fertilizer use करने का strengths और यह क्या करता है soil की fertility को decrease करता है इसलिए हम chemical fertilizers को हमें कहां यूज़ करना चाहिए हमें soil less farming में use करना चाहिए जहां पर soil की कमी हो जहां पर layer path PA empt करना चाहते है रेटीले मैंदान में तो वहां पर हम क्या करेंगे chemical fertilizers का use करेंगे strength क्या करेंगे chemical fertilizers का use करेंगे इस वीडियो में इतना इस्टेंट अगले वीडियो में हम तेखेंगे इंसेक्टिसाइड्स, और्गनिक फार्मिंग, एपिकल्चर, कल्टिवेशन और मेडिकल प्लांट्स और फ्रूट प्रोसेसिंग इस वीडियो में इतना ही इस्टेंट्स, मिलते हैं अगले वीडियो में